प्रकृति अपने निर्माण में हंसती है और विनाश पर रोती है। अपना पुरातन पर्वत विंध्य सृष्टि के विकास में सहायक रहा है। मनुष्यों ने अपने हाथों को धरती से उठाकर अपने पैरों पर चलना सीखा। इसमें जीवन देवता की आशीर्वाद रश्मि उन्हें आलोक में लेकर आई। जिस प्रकार वन्य कुसुम जल की धारा में बहते हुए एक के बाद एक आकार माला की लड़ी बनाती है, उसी प्रकार मनुष्य भी समय के अनुसार अपने जीवन शैली में लगातार सुधार किया। एक के बाद एक आविष्कार किया और अपने भोग विलास में लिप्त होता चला गया। उसने ध्यान न दिया कि इससे प्रकृति को कितना नुकसान हो रहा है। पर विधाता जिन प्राणियों की सृष्टि करती है, उनके लिए अलग अलग विधान बनाकर उसी के अनुसार कुछ दिनों तक जीने, अपने संकेत पर चलने और फिर मर जाने के लिए विवश कर देती है। अब रजनी का अंधकार क्रमशः सघन हो चुका है। मानव व पाषाण प्रतिमा की तरह सब कुछ देख रहा है, पर कुछ कर नहीं पा रहा है। कोरोना वायरस नाम की महामारी आज पूरे विश्व में फैल चुकी है। मानव का अस्तित्व खतरे में है। इस वायरस का हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पर बहुत नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। ऐसा प्रतीत होता है जैसे नदी की धारा में फूलों की श्रेणी बिगड़ गई हो। लेकिन इस महामारी ने एक बात साबित कर दी है कि इस मुश्किल घड़ी में सारी दुनिया एक साथ खड़ी है और जल्द ही इस महामारी से छुटकारा भी पा लेंगे। तो फिर क्या यही जज्बा और इच्छा शक्ति हम पर्यावरण बचाने के लिए ज़ाहिर नहीं कर सकते? दुनिया का ये लॉकडाउन प्रकृति के लिए बहुत मुफीद साबित हुआ है। वातावरण धुलकर साफ़ हो चुका है। कार्बन उत्सर्जन में भी कमी आई है। वातावरण का पूरा मंजर ही बदल गया है। जिस तरह मौजूदा समय में जान बचाना लोगों की प्राथमिकता बना हुआ है, वैसे ही लोगों को पर्यावरण के प्रति चिंतित कराया जाना भी आवश्यक है। जीवित रहने के लिए वातावरण को सुरक्षित रखना बहुत ज़रूरी है। स्वस्थ रहने के लिए स्वच्छ वातावरण की आवश्यकता है। यदि हमारा वातावरण इसी तरह दूषित रहेगा तो हमें श्वास लेने के लिए शुद्ध हवा और पीने को स्वच्छ पानी नहीं मिल सकेगा। अच्छा वातावरण हमें शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रखता है, इसलिए हमें अपने वातावरण को बचाकर रखना चाहिए। हमें अपने निजी वाहनों का प्रयोग कम करना चाहिए, प्लास्टिक के प्रयोग पर प्रतिबंध लगाना चाहिए, कारखानों को गाँव शहर से थोड़ा दूर लगाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाकर वातावरण को सुरक्षित रखना चाहिए। यह पृथ्वी हमारे लिए बहुमूल्य है, इसे सुरक्षित रखना हमारा कर्तव्य है। आज के आधुनिक युग में मनुष्य प्रकृति के साथ छेड़छाड़ कर रहा है, जिससे मनुष्य बहुत सी बीमारियों का शिकार होता जा रहा है। इसकी वजह से पशु, पक्षी और फ़सलों पर भी बहुत बुरा प्रभाव पड़ा है। उनकी कई प्रजातियाँ विलुप्त होती जा रही हैं।
लोगों को पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूक करना होगा। हमें प्रौद्योगिकी और वातावरण के बीच सामंजस्य बिठाकर चलना होगा। भारत सरकार ने भी वातावरण को सुरक्षित रखने के लिए स्वच्छ भारत अभियान चलाया है, जिससे कि पूरे देश में साफ सफाई करके वातावरण को सुरक्षित रखा जा सके। अतः यह हमारा नैतिक कर्तव्य है कि हम अपने पर्यावरण की रक्षा करें और इसे स्वच्छ रखें, क्योंकि तभी हम भी स्वस्थ रह सकते हैं। पर्यावरण ने हमें इतना कुछ दिया है, अब यह हमारा फर्ज है कि हम अपने आगे की पीढ़ी के लिए इसे सुरक्षित रखें। Thanks for watching. अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe and press the bell icon. Thank you.